दोस्तों ये जो आप प्रोडक्ट देख पा रहे हैं, इस तरह की, इस तरह का मैन्युफैक्चरिंग आप भी कर सकते हैं। दोस्तों इसको बनाने वाले मार्केट में बहुत कम है, डिमांड इतनी ज़्यादा है कि दोस्तों अगर बनाने वाले कम हैं तो आप सोच सकते हैं कि कितनी डिमांड होने वाली है। इसके लिए कोई आपको स्पेशल मार्केटिंग करने की जरूरत नहीं है। अगर एक बार भी इंडिया मार्ट पे आप लिस्ट करवा देते हैं तो आपके पास रिपीटेड ऑर्डर आने लग जाएंगे।
इसमें आप दिन का लगभग सात आठ हज़ार भी आप आराम से कमा सकते हैं।
आपको बनाकर रखना नहीं है, जैसे ही आप बनाने लग जाएंगे डिमांड इतनी आने लगेगी कि आप बेचते बेचते थक जाएंगे। कोई आपसे 5 किलो, 10 किलो, 15 किलो, 20 किलो नहीं लेगा, टनों के भाव में आपसे ये प्रोडक्ट लेकर जाएगा, कोई एक बार नहीं लेगा, गाड़ी भर भर कर ले जाएगा। इतनी सारी डिमांड होने वाली है।
बुकिंग जो रहता है इस माल का, अगर क्वालिटी उनको अच्छा मिला तो इस माल का बुकिंग वो महीने महीने का बुकिंग एडवांस में आपके पास कर देते हैं।
अच्छा।
जी।
और दोस्तों प्रोडक्ट ऐसा रहने वाला है, इसके ऊपर किसी तरह की कोई एमआरपी नहीं है और जिससे कि आपकी अपने एरिया में मोनोपोली क्रिएट होने वाली है। आप अपने हिसाब से अपने मार्केट में, अपने स्टेट में आप सेल कर सकते हैं।
इसमें आप दिन का लगभग सात आठ हज़ार भी आप आराम से कमा सकते हैं।
और दोस्तों ना ही किसी तरह की कोई इसके ऊपर आपका ब्रांडिंग का खर्चा आने वाला है, मतलब गाड़ियां भर भर के आप सप्लाई करने वाले हैं। और यदि एक भी बार किसी, अ, कंपनी से आपके पास ऑर्डर आ जाता है, किसी फैक्ट्री से आपके पास ऑर्डर आ जाता है या फिर किसी कंज्यूमर से आपके पास ऑर्डर आता है, दोस्तों आप बेचते बेचते थक जाएंगे, इतनी ज़्यादा इस प्रोडक्ट की डिमांड होने वाली है। और दोस्तों ऐसा ही यूनिक प्रोडक्ट होने वाला है, किस तरीके से इसको मार्केट में सेल किया जाएगा और कितना इसमें आपको प्रॉफिट मार्जिन मिलने वाला है, कैसे पैसे कमा सकते हैं, क्या प्रोडक्ट होने वाला है, प्लीज वीडियो को छोड़ के मत जाना। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और कमेंट कीजिए। दोस्तों आपको इस प्रोडक्ट के बारे में मेरे ख्याल से नहीं पता होगा और जिन लोगों को पता भी होगा, ये जो प्रोडक्ट बनाया जाता है दोस्तों, बड़ी-बड़ी कंपनियां इसमें डील करती हैं और बहुत बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां खोलनी पड़ती हैं और जिसके लिए करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। मुझे पता है कि आपके पास करोड़ रुपए नहीं है, आप चाहते हैं कि आप अपने, अ, छोटी सी जगह में इस काम को स्टार्ट करना चाहते हैं। जैसा कि आप ये एरिया देख पा रहे हैं, बस इतनी सी जगह चाहिए और जितना आपका प्रोडक्शन हो सकेगा, जिस एरिया में आपका प्रोडक्शन हो सकेगा, बस इस माल को रखने के लिए, मतलब जितना काम आपका बढ़ेगा उसके लिए जगह की रिक्वायरमेंट होगी, तो आप इस प्रोडक्ट को बना सकते हैं। डिमांड कितनी ज़्यादा है, सर से मैंने बातचीत कर ली थी कि इसकी मार्केटिंग करने की जरूरत ही नहीं है। तो सर, सर, सब, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ajit business ideas में।
नमस्कार सर।
क्या सोच के आपने इस मशीन को बनाया सर?
देखिए सर, पहली बात तो ये है कि जैसा आपने अभी ठीक से कहा कि बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां ऑलरेडी ये प्रोडक्ट मार्केट में बेच रही है। बेसिकली ये जो प्रोडक्ट है ना सर, इसकी डिमांड इतनी ज़्यादा है कि आपके पास कोई 500-100 किलो के लिए नहीं आएगा। लोग जो आएंगे वो टनों के लिए आएंगे, टनों से खरीदेंगे लोग आपसे। दूसरी बात यह है कि ये जो कंटिन्यू डिमांड वाला प्रोडक्ट है, यानी ऐसा नहीं है कि एक बार खरीद लिया और उसने बाद में आना ही नहीं है। एक कस्टमर आपके पास कंटिन्यू आएगा। बहुत सारे कस्टमर तो ऐसे है कि उनका बुकिंग जो रहता है इस माल का, अगर क्वालिटी उनको अच्छा मिला तो इस माल का बुकिंग वो महीने महीने का बुकिंग एडवांस में आपके पास कर देते हैं।
अच्छा, वेरी गुड।
जी।
तो, अ, सर कमाई कितनी की जा सकती है? सबके हमारे व्यूवर्स के माइंड में ये रहता है कि आखिर इस प्रोडक्ट से कितना पैसा कमाया जा सकता है।
देखिए सर, बहुत सारे जो लोग हैं इस बिज़नेस से काफ़ी अच्छा पैसा कमा रहे हैं। अब ये छोटा लेवल का प्लांट बोल सकते हैं आप, जिसको मीडियम स्केल इंडस्ट्री आप बोल सकते हैं। तो ये जो प्लांट है इसमें आप दिन का लगभग सात आठ हज़ार भी आप आराम से कमा सकते हैं, बशर्ते आप एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाएं और जो रॉ मटेरियल आप परचेस कर रहे हैं उसका आपको बेहतर नॉलेज हो। रॉ मटेरियल इसका तो आपके हर गांव में मिलता है, बट इसका आपको जो परचेस है वो हिसाब से करना चाहिए, इसका मॉइस्चर देख के करना चाहिए, तो आपका प्रॉफिट दिन का सात हज़ार तक भी लोग ले रहे हैं।
ओके सर, मशीन तो हर कोई लगा लेगा, प्रोडक्शन हर कोई कर लेगा, बनाना जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ बहुत ही ईजी है, ज़्यादा इसमें लोगों की भी जरूरत नहीं है, कुछ ही मैन पावर की जरूरत पड़ेगी और इसको स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन मेन जो प्रॉब्लम आती है मार्केटिंग किस तरीके से की जाए, इसको सेल कहाँ पर किया जाए, मेन मुद्दा तो सर यही है।
सर देखिए, पहली बात तो ये है कि आपने जैसे इसको कहा कि इसका बनाना बहुत आसान है, सिर्फ एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस में आपको सिर्फ माल रॉ मटेरियल डालना है और उसका फाइनल आउटपुट प्रोडक्ट लेना है। बाकी मार्केटिंग की अगर बात करें तो जैसे मैंने पहले भी आपको कहा कि ये प्रोडक्ट जो है वो कंटिन्यू नया कस्टमर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, एक कस्टमर आपका हर दिन या कंटिन्यू आपसे लेके जाएगा। यानी इसको हम हमारे मार्केटिंग टर्म में कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट जो बोलते हैं वो काफ़ी काफ़ी कम है। यानी आपने एक दो चार कस्टमर जोड़ लिए तो आप उनको ही सप्लाई करते करते आराम से पैसा कमा सकते हैं।
जी
तो मार्केटिंग के लिए कहीं भाग दौड़ करने की ज़रूरत नहीं, कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, आप आराम से जो कस्टमर आपके जुड़े हुए हैं उनसे लाइफ लॉन्ग काम कर सकते हैं।
जी तो दोस्तों मैं जो भी आपके लिए वीडियोस लेकर आता हूँ बहुत ही डिफरेंट होती है, बहुत ही खास होती है और आप कमेंट करके पूछते हैं कि सर आ, इसमें कितना पैसा कमा सकते हैं, प्रोडक्ट क्या है, आप वीडियो पूरी ही नहीं देखते। दोस्तों वीडियो यदि आप पूरी देखेंगे तभी आपको कंप्लीट जानकारी मिल पाएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो में एंड तक बने रहेगा, आपको सारी जानकारी मिलने वाली है कि इस प्रोडक्ट को कैसे बनाया जाता है और कहाँ पर इस्तेमाल होता है।
इसे वुड पैलेट कहा जाता है, सॉडस्ट पैलेट कहा जाता है, बायोमास वुड पैलेट कहा जाता है।
ओके।
तो ये जो प्रोडक्ट है वो बड़ी बड़ी जहाँ जहाँ आप फार्मास्यूटिकल कंपनियाँ देखते हैं, जहाँ चिमनी लगी होती है ना, जहाँ बॉयलर वगैरह जलाया जाता है, या बेकरी इंडस्ट्री है, या फरसान इंडस्ट्री है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है, आ, या फिर जैसे मैंने कहा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है जहाँ मेडिसिन वगैरह बन रहे हैं, उन इंडस्ट्रियों में ये फ्यूल बोल के यूज़ होता है।
हम्म। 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 हम्म।
जो एलपीजी या गैस या कोल है, ये नेचुरल रिसोर्स है, ये जैसे जैसे हम यूज़ कर रहे हैं वो तो कम होते जा रहा है, तो उसकी प्राइस ऑलरेडी बढ़ते जा रही है।
हम्म। हम्म। ओके।
ये जो प्रोडक्ट बन रहा है, ये प्रोडक्ट जो वेस्ट है, यानी लकड़ी का जो भूसा जिसे बोलते हैं, कोई लोग कुन्नी बोलते हैं, जिसको ऑलरेडी वेस्ट कहा जाता था, तो उसको यूज़ किया जाता है।
हम्म। ओके। जिसको फेंक देते हैं। हम्म।
जैसे एग्री वेस्ट है, एग्रीकल्चरल वेस्ट है, यानी बहुत सारे लोग पराली वगैरह ऐसे ही खेतों में जला देते थे, उससे एक तो एनर्जी लॉस भी होता था, पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा होता था।
हम्म हम्म
तो जो बायोमास है, यानी जो एग्री वेस्ट पड़ता है, वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आ, किसी आर्टिकल में ये स्टडी हुआ है कि अपने इंडिया में 250 मिलियन मैट्रिक टन ये वुड वेस्ट, बायो वेस्ट, ये वेस्ट हो पड़ा है।
हम्म अच्छा। अच्छा।
हर साल उसको प्रोसेसिंग करने की ज़रूरत है।
हम्म।
तो ये जो प्रोडक्ट है, इसीलिए गवर्नमेंट भी इसको प्रमोट कर रही है कि ये एक बहुत बड़ा एनर्जी रिसोर्स है, जिससे कि आपको बड़े बड़े कंपनियों में जो लगने वाला फ्यूल कॉस्ट है वो लगभग आधे तक भी आ जाता है। बहुत बहुत जगह पे तो 60 परसेंट तक भी इसका फ्यूल कॉस्ट आ रहा है। जहाँ पे एलपीजी यूज़ होता था, जैसे बेकरी इंडस्ट्री का हमने बात किया, वहाँ पे लगभग 60 परसेंट तक उनका फ्यूल कॉस्ट आ रहा है। तो इसलिए उनके लिए भी ये आज की डेट में मुनाफे का सौदा है। इसलिए आप जब ये बनाते हैं, जैसा आपने पहले भी कहा कि बड़ी बड़ी कंपनियां तो ऑलरेडी टनों से ये सप्लाई करती है। अभी इंडिया में बहुत ये इंपोर्ट भी किया जाता है। अभी यहाँ जो बड़ी बड़ी कंपनियां बना रही है वो अभी यहाँ का मार्केट भी अभी फुलफिल नहीं कर पा रही। तो बड़ी बड़ी कंपनियों में करोड़ों इन्वेस्टमेंट लगता था। अभी ये जो हमने मशीन आपके लिए लाई है, आप सभी के लिए, ये मशीन मीडियम मीडियम मशीन है और इस मशीन से आप जो भी प्रोडक्शन करेंगे आपके लोकल एरिया में ही वो बहुत बड़े पैमाने पे आप बेच सकते हैं।
ओके, तो ये वुड पैलेट बनाने के लिए किस किस इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी? जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ इसमें जो रॉ मेटल लगेगा वो मेरे ख्याल से डस्ट है, तो डस्ट बनाने के लिए भी मशीन लेनी पड़ेगी हमें?
सर बेसिकली सॉडस्ट बनाने के लिए या लकड़ी का भूसा बनाने के लिए अलग से मशीन लेने की ज़रूरत नहीं। बड़ी बड़ी कंपनियां जो है उनको ऑलरेडी उनके पास बहुत सारा रॉ मटेरियल रहता है, जिसकी वजह से उनको ज़रूरत कॉमनली नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी जब प्रोडक्शन बढ़ जाता है तो वो सॉडस्ट मशीन लगा लेते हैं।
हम्म। अच्छा।
बट जब आप छोटे पैमाने पे कर रहे हैं तो आपको लोकल एरिया से ही आरा मशीन वगैरह रहता है, वहाँ से आपको बहुत बड़े पैमाने पे सॉडस्ट मिल जाता है।
अच्छा।
अगर आपको सॉडस्ट तो अवेलेबल है ही है, फिर बायोमास भी है, पत्ते, कूड़ा कचरा, यानी जो पेड़ से पड़े हुए पत्ते हैं उसको भी आप प्रोसेस करके उसके ये वुड पैलेट बना सकते हैं, जिसे हम बायोमास वुड पैलेट भी बोलते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, तो ये जो रॉ मटेरियल है उसका खर्चा कितना आता है और फाइनल प्रोडक्ट हमारा जो ये वुड पैलेट बन जाएगा वो कितने का हमें पड़ेगा, मतलब प्रॉफिट मार्जिन कितना होने वाला है सर?
इस प्रोसेसिंग में अभी आप अगर 30 एचपी का कैलकुलेट करेंगे तो on and average maintenance cost, labour cost, electric cost, ये सारा पकड़ के एक अंदाज़ा चार रुपए तक आपको एक्सपेंस आ जाता है।
हम्म। अरे पर के जी।
चार रुपये पर केजी आपको ये प्रोसेसिंग कॉस्ट आ सकता है, यानी रॉ मटेरियल पाँच रुपए का, प्रोसेसिंग कॉस्ट जो है इलेक्ट्रिसिटी, ये मेजर प्रोसेसिंग कॉस्ट है इसमें, और जो मेंटेनेंस है इसका जो डाई वगैरह रहता है उसका भी हम कैलकुलेट करें तो चार रुपया प्रति किलो ऑन एंड एवरेज पड़ता है। ये अंदाज़ा है, इससे कम भी हो सकता है, थोड़ा बहुत अगर हार्डवुड है तो ज़्यादा भी हो सकता है, बट ऑन एंड एवरेज चार रुपया और ये पाँच रुपया, नौ रुपये का आपका फाइनल प्रोडक्ट आपको मिल जाता है। अच्छी क्वालिटी जो अभी आप ये देख रहे हैं, ये क्वालिटी मार्केट में सत्रह से अठारह रुपया प्रति किलो होलसेल में बिकती है, रिटेल में बीस, बाईस, पच्चीस रुपया, अलग-अलग मार्केट में अलग-अलग रेट है। और मैं आपके ज़रिए दर्शकों को ये बता दूं कि वुड सॉडस्ट पैलेट का हम बात कर रहे हैं, बायोमास पैलेट का नहीं। बायोमास पैलेट जो है वो काफ़ी सस्ते मिलता है, उसका डेंसिटी भी थोड़ा कम रहता है। ये जो प्रोडक्ट है इसका जो रेट्स आपको मिलता है ये उसकी कैलोरिफिक वैल्यू पे मिलता है, जो कैलोरिफिक वैल्यू प्रॉपरली चेक होता है। अभी जो हम सॉडस्ट का बात कर रहे हैं वो रिटेल में बहुत सारी जगह पे तो पच्चीस रुपये किलो भी आराम से जाता है। आप इसका ऑनलाइन भी प्राइस चेक कर सकते हैं। बायोमास पैलेट आपको पंद्रह रुपये, तेरह रुपये, सोलह रुपये ऐसे मिल सकते हैं, बट सॉडस्ट जो पैलेट है वो सत्रह रुपये, अठारह रुपये होलसेल से जाता है और रिटेल में पच्चीस रुपये तक भी जाता है। कैलोरिफिक वैल्यू पे ये सारे रेट डिपेंड है।
अच्छा, और सबसे खास बात तो ये है कि दोस्तों आपको ब्रांडिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है, ना इसके ऊपर इसको लूज में ही सप्लाई करना होता है और ना कि किसी तरह की कोई एमआरपी होती है। तो आपकी बिज़नेस की मोनोपोली होने वाली है, आप अपने एरिया में ही आप अपने राजा बन सकते हैं, किंग बन सकते हैं।
अब अगर आप क्वालिटी देते हैं ना कस्टमर को, तो कस्टमर बाहर से आज की डेट में जो मैंने जितने भी एग्जांपल बोले ये सारे बहुत अलग-अलग जगह से मंगा रहे हैं वुड पैलेट, उनको उसका कॉस्ट भी आता है।
हाँ। अच्छा।
जब आप वहाँ पे उनको अच्छी क्वालिटी का मटेरियल देते हैं तो उनका भी बहुत अच्छा बचत हो जाता है, तो वो आपको अच्छे रेट पे ये रॉ मटेरियल का जो उनके लिए जो रॉ मटेरियल है वो लेके जाता है।
हाँ। अच्छा, तो सर इसको स्टोर किस तरह से करना होगा? क्या इसकी कोई एक्सपायरेशन हो, हो, मतलब होती होती है, किस चीज़ से इसको बचाना चाहिए? क्योंकि बनाने के बाद हमें स्टोर भी करना होगा।
सर इसको आपको मॉइस्चर से बचाना है, यानी पानी से बचाना है। बाकी इसको आप छः महीना साल भर भी आप आराम से रख सकते हैं। इसमें सिर्फ मॉइस्चर आपको ऐड होने नहीं देना है, तो आप उसको उस तरह से पैकिंग करके रख सकते हैं, उसको कुछ प्रॉब्लम नहीं है।
वैसे आपको रखने की भी ज़रूरत ही नहीं है, निकालेंगे ऑनलाइन डाल दीजिए, इंडिया मार्ट पे डाल दीजिए।
प्रैक्टिकली सर, प्रैक्टिकली
और सुना है सुना है सर आप लोगों को बिज़नेस आइडियाज़ भी देते हैं।
सर हम आ, कैसे मार्केटिंग उसका कर सकते हैं उसके कुछ आइडियाज़ देते हैं, यानी लोगों को वो थोड़ी आसानी रहे, लेकिन लोगों को खुद ही उसको अगर वो करेंगे तो उनको भी समझ में आ जाएगा कि वो किस तरह से करते हैं, उनका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ जाता है।
जी। हाँ। हाँ।
और बहुत बड़े पैमाने पे ऑलरेडी लोग इसको बेच रहे हैं सर।
जी।
कोई एडिटिव ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक सिंपल प्रोसेस, वहाँ से माल डालो रॉ मटेरियल और यहाँ से फाइनल प्रोडक्ट आ जाएगा।
दोस्तों बताने के लिए बहुत कुछ है, सर बहुत कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास समय बहुत कम होता है, आपके पास भी बहुत समय कम है, क्योंकि हम ना चाहते कि हम नहीं चाहते कि आपको बोरियत होने लगे। तो अधिक जानकारी के लिए सामने दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कंपनी की पूरी डिटेल्स में जानकारी आपको मिल जाएगी। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमें सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर किसी के पास ये जो वीडियो है वो पहुँच पाए। मिलते दोस्तों और किसी नई लोकेशन में नए बिजनेस आइडिया के साथ।